इसके पहले आपने मैग्नेटिक, अच्छा रहने दीजिए, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पढ़ा कि करंट की वजह से मैग्नेटिक इफेक्ट होता है। अब पढ़ेंगे magnet क्या होता है। देखिए अजीब टाइप का magnet की पूरा सब कुछ एबीसीडी हम पढ़ने के बाद में अब शुरू करेंगे व्हाट इज magnet. तो आप कहानी सुने होंगे कि एशिया माइनर एक जगह है, वो एक टापू है, मतलब आइलैंड है। वहाँ पर जो शेफर्ड होते थे, वो जो भेड़ चराने वाले भेड़ चराते थे, तो उनको ऐसा महसूस होता था कि उनके जो स्लिपर्स हैं, मतलब लकड़ी के बने होते थे और लकड़ी के बनाने में उसमें कीलें लगाई जाती होंगी, तो उनको लगता था कि नीचे कोई हम उसको खींच रहा है या हमको उसको उठा के रखने में कुछ दिक्कत हो रही है। तो जब ये काफ़ी आम चर्चा हो गई, कुछ ऐसा वहाँ पर है, तो वहाँ पर देखा गया कुछ एक कुछ ऐसे पत्थर पाए गए जिनमें गुण था कि लोहे की चीज़ों को अपनी ओर अट्रैक्ट करते थे, ठीक है। अब वो चूँकि मेन जो है अजीब टाइप के स्टोन थे, उन्हें लोड स्टोन कहा गया, लीडिंग स्टोन। लीडिंग मतलब ना, मतलब इंपॉर्टेंट स्टोन। फिर बाद में जब कुछ साइंटिस्ट का दिमाग उधर गया होगा कि भाई इसमें क्या है क्या नहीं है, तो उसकी खोज की गई, तो उसे कहा गया magnet. तो उसका नाम क्या रखा गया, magnet. चूँकि ये मैग्नीशिया नामक शहर में पाया गया एशिया माइनर में, इसलिए उसका नाम magnet रखा। Magnet पे बहुत ज़्यादा काम चाइनीज़ वगैरह ने किया। ऐसी कुछ कहानी है कि वो एन सी ई आर टी में लिखी है कि चाइना के कोई शासक थे हुआंग टी, ऐसे नाम होते हैं उन लोगों के, हुआंग टी। तो वो युद्ध युद्ध के लिए, भाई उसमें युद्ध होता था ना, अभी तो यहीं से बैठ के जो है वो नेविगेटर से सेट करके मार देते हैं, तब तो दौड़ा के मारते थे। तो उनका जो जो था वो जिसमें चलते क्या चैरियट कहते हैं उसको, तो उनका एक क्राफ्ट मैन था जिसको कि इंजीनियर कहते हैं आप, तो उसने एक, एक स्टैचू बनाया था। वो स्टैचू हमेशा ऐसे हाथ किए रहता था, वो हमेशा साउथ की तरफ इंडिकेट करता था, यानी वो किस चीज़ का बना होगा, magnet का। तो जब वो हमेशा साउथ तरफ करेगा तो यानी ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ का ज्ञान आपको हो गया। तो कहीं पर मान लिया उनको अटैक करना किसी में, तो दिशा का ज्ञान उनको रहता था कि ये साउथ है, मतलब अपने आप मालूम हो जाएगा अगर ईस्ट में है वेस्ट में है, ठीक है। अदरवाइज दिशा का ज्ञान होने के लिए दिक्कत होती। किसी और शहर आप जाते हो तो आपको नहीं ज्ञान होता है। अब वो नहीं, ज्योग्राफिकल नॉर्थ साउथ हम जानते थे पहले से ना, लेकिन magnet जो वहाँ पर पाया गया जिसको लोड स्टोन कहते हैं, जो कि आयरन के ऑक्साइड होते हैं, वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ठहरते हैं, ऐसा उन्होंने देखा। उन्होंने ही सबसे पहले नेविगेशन के लिए जो मैग्नेटिक नीडल बनाई चाइनीज़ ने। देखिए चाइनीज़ इसमें नो डाउट उनकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन उन्होंने डेवलपमेंट तो किया। डेवलपमेंट इन द सेंस ठीक है। अच्छा, हम लोग डेवलपमेंट कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों को बहुत सारे और काम भी है तो है ना, और भी काम। अच्छा, वहाँ और कुछ काम नहीं कर सकते ना आप, जो, जो गवर्नमेंट ने दिया वही काम करिए। खैर वो तो छोड़िए, चाइनीज मैं हुआंग टी की बात कर रहा था, केवल हुआंग टी में पहुँचिए। तो कुल मिलाकर के magnet की कुछ प्रॉपर्टी होती, होती हैं। तो basic properties of magnet क्या है, अब वो आप नहीं लिखेंगे कि वो, वो एशिया मैग्नीशिया माइनर सब ठीक है। Basic properties of magnet क्या है, basic properties मतलब अभी चे-, जो ये चैप्टर बनाए हैं अब उनके बारे में हम क्या बताएं भाई, वो योग्य लोग होंगे कि पहले आप magnet की पूरी प्रॉपर्टी पढ़ा दिए, मैग्नेटिक फील्ड सब कुछ पढ़ा दिए, due to electric, electric current की वजह से मैग्नेटिक फील्ड है, यानी magnet का ज्ञान आपको करा दिया। अब वो बता रहे हैं व्हाट इज magnet. तो magnet की पहली प्रॉपर्टी होती है अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी। अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी यानी वो जो magnet होता है वो मैग्नेटिक मटेरियल को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है, मैग्नेटिक मटेरियल को, ठीक है। जैसे लोहा लोहे को अट्रैक्ट कर लेगा, कोबाल्ट को निकल कर, को कर लेगा, ठीक है। अब बताइए, अगर कोई magnet समझिएगा किसी लोहे को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा है, तो क्या वो जो लोहा है वो लोहा है कि magnet है बता सकते हैं? सामने वाला magnet है ये कैसे आप जानेंगे? नहीं समझे। एक magnet एक लोहे के टुकड़े को खींच रहा है, एक magnet एक magnet को खींच रहा है, तो ये magnet हम जानते हैं कि दूसरा वाला magnet है या लोहा है, हम कैसे जानेंगे? नहीं समझे हम कह क्या रहे हैं भाई। एक magnet आपके पास है और एक सामने एक लोहे का टुकड़ा है, आप नहीं जानते ये magnet है या लोहे का टुकड़ा है, लेकिन उस, उस magnet ने इसको खींच लिया, ठीक है। तो आप कैसे जानेंगे कि सामने वाला magnet है या लोहा है? देखिए, इसके लिए आप जो आपके पास magnet है ना, उसकी पोलरिटी चेंज कर दीजिए, चेंज करके सामने लाइए। अगर वो लोहा होगा तब भी वो अट्रैक्ट हो जाएगा, और अगर वो magnet होगा तो रिपेल हो जाएगा, ठीक है। तो ये magnet की पहली प्रॉपर्टी होती है अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या देखी गई? डायरेक्टिव प्रॉपर्टी। इसमें डायरेक्टिव प्रॉपर्टी होती है, डायरेक्टिव प्रॉपर्टी। डायरेक्टिव प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है कि इसको फ्रीली हैंग करने पर ये near about approximately north south direction में जाके रुकता है। अप्रोक्सीमेटली हमने बोला, एग्जैक्ट नॉर्थ साउथ में ये नहीं ठहरता। अभी आगे पढ़ाया जाएगा जब अर्थ magnet आपको पढ़ाया जाएगा कि अगर आप फ्रीली सस्पेंडेड magnet को फ्रीली सस्पेंड करिए तो वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ठहरता है, एग्जैक्ट नहीं, थोड़ा बहुत उससे डेविएट होता है। वो क्यों होता है उसका रीजन बाद में बताया जाएगा, लेकिन आप लिखेंगे नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ठहरता है। अब देखिए ध्यान से, जब magnet की खोज की गई होगी, मुझे ऐसा लगता है उस समय तक अर्थ magnet के बारे में हमको जानकारी नहीं थी कि अर्थ भी magnet तरह बिहेव करती है। क्यों? अगर हमको इसकी जानकारी होती तो जो मुझे लगता है कि अर्थ के नॉर्थ डायरेक्शन में अर्थ magnet का जो पोल हम मानते उसको क्या नाम देते? नॉर्थ मानते, नहीं मानते। लेकिन हमको जानकारी थी नहीं, इसलिए जो हमारा ये फ्रीली सस्पेंडेड टुकड़ा था ना, ये जब जो, जो इसका एंड नॉर्थ डायरेक्शन में रुका उसका नाम क्या दे दिया हमने? आई साउथ दे दिया। अपने magnet, मैं अर्थ magnet के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, तो इसका नाम दे दिया गया नॉर्थ पोल या नॉर्थ सीकिंग पोल, मतलब जो नॉर्थ डायरेक्शन की खोज करे, सीकिंग मतलब नॉर्थ डायरेक्शन में जाए, और जो साउथ की तरफ गया उसका नाम क्या दे दिया? साउथ सीकिंग पोल। ठीक है, दूसरी बात हमने देखी इसमें कि इसमें अगली बात है कि लाइक पोल्स रिपेल करते हैं और अनलाइक पोल्स अट्रैक्ट करते हैं, अनलाइक पोल्स अट्रैक्ट करते हैं। तो ये प्रॉपर्टी हमने देखी कि इसमें जो लाइक पोल्स होते हैं वो रिपेल करते हैं एक दूसरे को और अनलाइक पोल्स अट्रैक्ट करते हैं। सही बोला ना? हाँ सही बोला। और ये सबके साथ होता है, चार्जेस के साथ भी होता है कि एक जैसे चार्ज एक दूसरे को रिपेल करते हैं। ठीक है, अब magnetic poles always exist in pair, यानी monopoles, monopoles does not exist, does not exist, single pole exist नहीं करता। मतलब अगर आपने एक magnet लिया है और उसका एक एंड आपने कहा है ये नॉर्थ पोल है और एक एंड आपने कहा साउथ पोल है, तो अगर उसको आप जैसे आप चार्ज ले लेते हैं, एक निगेटिव चार्ज एक पॉजिटिव चार्ज, तो आप उन चार्जेस को अलग कर सकते हैं, निगेटिव को अलग कर दो, पॉजिटिव को अलग कर दो। लेकिन अगर आपने इसके टुकड़े कर दिए दो <coughs> ये, तो ये छोटा सा magnet बन जाएगा, ये बन जाएगा नॉर्थ पोल, ये बन जाएगा साउथ पोल। इसके और टुकड़े कर दीजिएगा तो ये नॉर्थ, ये साउथ, इसके टुकड़े कर दो, ये नॉर्थ, ये साउथ, मतलब एक सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं करता। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी इसमें होती है मैग्नेटिक इंडक्शन की। मैग्नेटिक इंडक्शन की देखिए वैसे तो सब आपको आता है, लेकिन अगर कहें basic properties of magnet लिखिए, अब हमको याद ही नहीं कुछ, हमको दो चीज़ें याद रहती हैं, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में ठहरता है और दूसरा हमको अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी मालूम है, ये सब चीज़ें। मैग्नेटिक इंडक्शन का मतलब क्या होता है? देखो इंडक्शन जो वर्ड होता है इसका मतलब किसी भी प्रकार का इफेक्ट क्रिएट करना बिना उसको टच किए।
अगर किसी magnet को रख दीजिए और लोहे का टुकड़ा दूर रख दीजिए तो वो दूर से ही उस लोहे के टुकड़े को अपनी ओर खींच लेगा। इसका मतलब उसमें कौन सी प्रॉपर्टी हुई? इंडक्शन, या उसको मैग्नेटाइज कर देगा, उसको मैग्नेटाइज कर देगा, बिना टच किए उसको मैग्नेटाइज कर देगा, ठीक है। अब वो मैग्नेटिक इफेक्ट उसके अंदर क्यों होता है वो अभी थोड़ी देर बाद डिस्कस किया जाएगा। तो ये आपकी हो गई basic properties of magnet. ये चार पांच प्रॉपर्टीज हैं, इनको नोट कर लीजिए। वैसे कोई बहुत पूछी नहीं जाती है, लेकिन दिमाग में रहनी चाहिए, ठीक है। यानी अगर मैग्नेटिक फील्ड में किसी मैग्नेटिक मटेरियल को रखा जाए, मैग्नेटिक मटेरियल को, मतलब ऐसा मटेरियल जो मैग्नेटाइज हो सकता है, तो ये magnet दूर से ही उसको मैग्नेटाइज कर देगा। शर्त क्या है कि जो मटेरियल रख, रखा जाए वो कैसा हो, वो magnet, मैग्नेटिक इफेक्ट क्रिएट करने वाला हो, मतलब उसमें मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो सकता हो। अगर आप ये लकड़ी का टुकड़ा रख दीजिए तो मैग्नेटाइज नहीं होगा। भाई ऐसे हम लोग जो फील्ड क्रिएट करते हैं, टीचर फील्ड, खूंखार टीचर फील्ड, सीधा टीचर फील्ड, लेकिन सामने जो इंडक्शन वाला है वो सामने वाला वैसा होना चाहिए ना, ठीक है। भाई जैसे कोई फिजिक्स का प्रोफेसर आप बैठा दीजिए तो हम बड़े ध्यान से उसको सुनते रहेंगे और यहाँ नींद आ जाती है। प्रोफेसर का हो चाहे, हाँ मैडम मैडम पढ़ा रही हूँ तो भले थोड़ा बहुत सुन लें, नहीं तो <laughs> सुने होने के तो है नहीं, नींद आ जाएगी क्यों थोड़ी देर बाद। सही कर रहा हूँ गलत कर रहा हूँ? हैं? <laughs> नहीं कर रहा हूँ, हो सकता सही ना कर रहा हूँ। मैग्नेटिक, magnetism से संबंधित इनके परिवार में कुछ नाम हैं, नाम होते हैं ना, चाचा, नाना, ताऊ, ठीक है। चाचा का मतलब क्या होता है, कब उसे चाचा कहेंगे, कब वो मामा बन जाएंगे, ऐसे यहाँ भी इसमें होगा। सबसे पहले भी बात आती है, कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं। सबसे पहले बात आएगी मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड नाम से लग रहा होगा कि किसी magnet के चारों ओर का वो फील्ड जिसमें कोई दूसरा मैग्नेटिक मटेरियल फोर्स एक्सपीरियंस करे या दूसरा magnet फोर्स एक्सपीरियंस करे, that may be force of attraction, that may be force of repulsion. थोड़ा सा कॉपी में नोट करते रहिए। अच्छा लिख रहा है तो हाथ तो ऐसे तुम रखे हो, तो स्टेशनरी हाथ तुम्हारे दिख रहे हैं तब से हमको। दूसरी चीज है uniform magnetic field. Uniform magnetic field नाम से लग रहा है कि एक ऐसा, ऐसी जगह जहां पर मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी हर जगह सेम हो, उसको हम क्या कहते हैं, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बताने का तरीका क्या होता है, तो हमने कहा था मैग्नेटिक लाइंस किस पोल से निकलती हैं, नाक से निकलती हैं। नहीं, जहां ना याद हो नाक से निकलती हैं, नाक माने नॉर्थ से निकलती है। नहीं नाक ही ना लिख देना, पता चला नाक का याद रहा नॉर्थ भूल गए, नाक केवल समझाने के लिए। तो मैग्नेटिक लाइंस नॉर्थ से निकलती हैं ऐसे, देखिए तो ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है। तो यहाँ से दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ से निकलेंगी ऐसे ऐसे, यहाँ से ऐसे। हमको तब दूर बना दिया ना, थोड़ा नदी बनाना चाहिए था। ये ऐसे, ये नहीं, अभी मैं एरो कहाँ बनाया, हम जब इधर से खींच रहे थे तो तुम जान ही नहीं पाओ तो एरो बनेगा वो तब बनूँगा, जानोगे। ये ये अच्छा, ये हमको कैसे मालूम हुआ? जो हमारी मैग्नेटिक निडल थी ना, उससे हमको मालूम हो गया, क्योंकि निडल का जो पॉइंटर जिधर जाता रहा उधर हम छोटे छोटे एरो बनाते रहे और उससे हम जान गए कि मैग्नेटिक लाइंस नॉर्थ से निकलती हैं। और देखिए ध्यान से, यहाँ से निकल के आएंगी और यहाँ से वो फिर जाके इसमें मिल जाएंगी, ठीक है। तो मैग्नेटिक लाइंस जो है एक क्लोज कर्व बनाती हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक लाइंस क्लोज कर्व क्यों नहीं बनाती? नहीं, अभी मैं बताऊंगा क्यों नहीं बनाती, अभी यहाँ देखिएगा कैसे नहीं बनाएंगी। और इसी प्रकार से ये, तो अगर आपसे कहा जाए कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होती है, तो आप पूरी बात बताइए। आप कहेंगे magnet के बाहर, <clears throat> magnet उल्टा मिला गया, ये इससे मिलेगा, magnet के बाहर नॉर्थ से साउथ और magnet के अंदर साउथ से नॉर्थ होता है। तो आप अंदर की बात नहीं करेंगे, तो आप केवल इतना कर देंगे कि मैग्नेटिक लाइंस नॉर्थ से निकलती हैं और साउथ में एंट्री करती हैं, ठीक है। तो इसको दिखाने का, डायरेक्शन दिखाने का तरीका क्या था? तो हमने कहा था भाई देखो पेपर में दिखाना है आपको तो आप बना दो, ऐसे कहीं भी बना दो, लेकिन पेपर के परपेंडिकुलर अगर दिखाना है आपको तो परपेंडिकुलर दिखाने के दो तरीके बताए गए थे। डाउनवर्ड बताएंगे आप, डाउनवर्ड बोले तो मतलब अंदर कौन जा रहा है, नॉर्थ पोल। अगर कहें मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है तो जिधर जा रहा है उधर जा कौन रहा है, नॉर्थ पोल जा रहा है, वो नॉर्थ का एरो जा रहा है। तो अगर एरो अंदर की तरफ जा रहा है तो आपको एरो का पीछे का क्रॉस वाला पोर्शन दिखाई पड़ेगा। तो अगर ऐसे दिखा दिया गया, इसका मतलब it is perpendicular to the plane of paper directed inward. और अगर इस बोर्ड से बाहर निकल रहा है, पेपर से बाहर निकल रहा है, तो आपको पॉइंटर ऐसे दिखाई पड़ेगा, पॉइंट, एरो बाहर आ रहा है, एरो का टिप। तो ये क्या है, perpendicular to the plane of paper directed outward. ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दिखाने का तरीका। वैसे तो कहीं भी एरो आप बना सकते हैं, जैसे ईस्ट वेस्ट में दिखाना है तो आप ऐसे दिखा दो, नॉर्थ साउथ में ऐसे दिखा दो, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन अगर आपको ऐसे दिखाना है perpendicular to the plane of paper, तो ये तरीका होता है। नोट करिए।
नेक्स्ट पॉइंट है कि magneticpoles, यानी magnet में दो पोल्स होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है, एक कैसे हम, हमारा नॉलेज कैसे वहाँ तक पहुँचा कि जो फ्रीली सस्पेंडेड वो टुकड़ा था लोड स्टोन, कहाँ वाला, एशिया माइनर वाला, वो जब हम जब धागे में लटकाते थे वो हमेशा एक ही डायरेक्शन में ठहरता था, और उस समय तक हमको ज्योग्राफी का ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ का नॉलेज हो चुका था। तो हम जो नॉर्थ डायरेक्शन में ठहरा उसको हमने कहा नॉर्थ पोल, और जो साउथ में ठहरा वो south pole. There are two poles, north and south. तो ये आप जानते हैं इसमें नॉर्थ पोल होता है और एक साउथ पोल होता है। अब आप कहेंगे बना क्यों रहे हैं, एक चीज़ और दिखाने इसलिए बना रहे हैं। अब आप कहेंगे साफ साफ बनाओ, वो नहीं बना पाएँगे, जितना गंदा हो सकता है उतना। ये इसकी एक्सिस होती है, ये क्या है, एक्सिस ऑफ, तो ये कहलाता है magnetic axis. Magnetic axis, इनकी डेफिनेशन ओरली हम सब की बताए दे रहे हैं, आप लिख लीजिएगा। क्या होती है, the line joining the north and south pole, that is called magnetic axis. The line inside the magnet बोलो, नहीं गड़बड़ हो जाएगा, तुम ऐसे ज्वाइन करना शुरू कर दोगे, ऐसे ये लो ज्वाइन कर दिया, द लाइन वो, लेकिन वो लाइन नहीं होगा, कर्व हो जाएगा ना। The line joining the north and south pole that is called magnetic axis. Next होता है magnetic equator, यानी ये आपकी magnetic axis है, ये जो लाइन हम खींचे हैं ये है आपका magnetic axis है, ठीक है। नेक्स्ट आता है magnetic equator. Magnetic equator magnetic axis के परपेंडिकुलर और magnet के मिड पॉइंट से जाने वाली लाइन, इधर देखिए, magnet के मिड पॉइंट से इसके परपेंडिकुलर जो लाइन खींची जाती है उसको कहते हैं magnetic equator. Equator देखिए, वैसे तो इन नामों का कोई खास आपके सिलेबस से लेना देना नहीं है, लेकिन कभी-कभी हमने डायग्राम बना दिया पूरा magnet का पूरा बना दिया और उसका हमने आ-, आपसे नामनक्लेचर पूछ लिया कि ये लाइन क्या है, ये लाइन क्या है, तो उसका नॉलेज आपको होना चाहिए था, ठीक है। देखिए जो magneticlength है उसका नाम से तो लग रहा है कि magnet की लेंथ के बारे में बात हो रही होगी, ज़रा समझने की कोशिश करिएगा। जब हमने एक magnet लिया, ये उस एक्सपेरिमेंट के बारे में बात कर रहे हैं जो लैब में हमारे साइंटिस्ट ने किया होगा, मतलब एक माइन्यूट, माइन्यूट से माइन्यूट ऑब्जर्वेशन फाइंड किया गया, ठीक है। और ये बिल्कुल मिडिल पॉइंट से मिलाया, इसको कहा गया magnetic axis, ठीक है। अब जरा समझिएगा, हमने इसके चारों डायरेक्शन में मैग्नेटिक नीडल रखा। नीडल आप जानते हैं कैसे बनती है, एक जो किताब में बनी है वो ऐसे बनी, हम ऐसे बना बना पाते होते हैं नहीं, ऐसे बनी है वो, ऐसे बाबा घंटा बनाना पड़ता है, तो हमें सस्ती वाली ऐसे बनाते हैं। तो सस्ती वाली आती है दो रुपये की, पाँच रुपये की मिलती है कितनी भी, अगर जाओगे तो दुकान पे मिल जाएगी आपको। हैं, एरो उल्टा हो गया क्यों?
क्या मतलब ना, ऐसे नहीं हो सकता है क्या ऐसे? अच्छा तुम ये एरो उल्टा बता रहे हो, अरे ये एरो है वो, वो टेल है। देखिए ध्यान से, हमने इस निडल को रखा यहाँ पर, जरा सावधान। तो जब हम साउथ पोल के पास रखे यहाँ पर, तो हम जब यहाँ रखे तो हमने देखा ये निडल कुछ ऐसे आ रही थी, ठीक है, और जब इधर रखे तो ये निडल कुछ ऐसे आ रही थी। तो जब हम इसको मिलाया जा करके तो दोनों कहाँ इंटरसेक्ट करी, यहाँ पर। तो हम क्या समझे कि ये निडल इस पॉइंट की तरफ डायरेक्ट हो रही है, इस पॉइंट तरफ इंडिकेट कर रही है, जाने की कोशिश कर रही है। और ये निडल का कौन सा पोल होता है, जो निडल हम लेते हैं उसमें ये एरो लगा होता है, ऐसे होता है। ये पोल कौन सा होता है, नॉर्थ होता है ना। तो नॉर्थ किधर जाने की कोशिश करेगा, इसका मतलब magnet का साउथ यहां पर है, नहीं समझे, और magnet का नॉर्थ यहां पर है। यानी कि magnet का जो साउथ पोल होता है ना, वो बिल्कुल magnet के कॉर्नर पे नहीं होता है, वो थोड़ा सा अंदर होता है, ठीक है। तो magnet के साउथ और magnet के नॉर्थ के बीच की डिस्टेंस को हम कहते हैं magneticLength. मतलब magnet का साउथ बिल्कुल उसके टिप पे नहीं होता है, थोड़ा अंदर होता है। ये हमने कैसे मालूम किया, ऐसे एक्सपेरिमेंट करके मालूम किया, ठीक है। तो लिखिए magneticLength, the distance between the two poles of magnet, the distance between the two poles of magnet is called magneticLength, is called magneticLength. अब देखो ये हमने बनाया magnet, बनाया मतलब बना बनाया हमने खरीद के लाए, बनाएंगे कहाँ से। तो इस, इस कॉर्नर से इस कॉर्नर के बीच की दूरी, बिल्कुल टोटल जो magnet के एंड टू एंड जो डिस्टेंस है, ये आपकी ज्योमेट्रिकल लेंथ है। ये, ये लेंथ क्या कहलाती है, ये है ज्योमेट्रिकल लेंथ, ज्योमेट्रिकल लेंथ, ये ज्योमेट्रिकल लेंथ इसकी कहलाती है, ठीक है। और ये आपका रहा साउथ पोल और ये आपका रहा नॉर्थ पोल, जो थोड़ा सा इसके अंदर होता है। कैसे मालूम किया हमने, अपने एक्सपेरिमेंट से। हमारी जो north pole of magnetic needle था उधर जाने की कोशिश कर रहा था, और उधर जब गया तो अब समझ गए कि यहाँ पर आकर के मिलना चाहता है। और नॉर्थ पोल कहाँ मिलना चाहता है, जहाँ magnet का साउथ पोल होता है। तो ये आपका, ये magnetic axis है, और ये नॉर्थ पोल इतना, और ये यहाँ से ये कौन सी लेंथ कहलाती है, ये है magneticLength, magneticLength. वैसे इतनी बहुत माइन्यूटली जनरली बुक में नहीं दिया होगा, कहीं कहीं दिया है, कहीं कहीं नहीं दिया हुआ है। अब बताइए magneticLength ज़्यादा या ज्योमेट्रिक लेंथ ज़्यादा? तो देखा यह गया कि magneticLength भाई ये कितना ज़्यादा होता है, ये भी तो एक, इसका भी कुछ रेशियो होगा ना। तो ऐसा तो है नहीं कि आपने इतना बड़ा कर दिया तो नॉर्थ साउथ उसके अंदर घुस गया करके, कुछ अंदर होता ही है, ठीक है। तो आपकी जो magneticLength magneticlength और ज्योमेट्रिकल लेंथ, ज्योमेट्रिकल लेंथ का जो रेशियो होता है वो 0.84 होता है। अब आप समझ गए जाएंगे कि ये जो आपकी ये लेंथ कितने अंदर होगी जाकर के, हाँ वो लगभग लगभग एंड से कुछ ऐसा होता है, ठीक है।
अगर magnet की लेंथ बढ़ा
क्या आप magnet रखिए, आप पे-, आप भी इसको फाइंड कर सकते हैं। आप पेपर लीजिए और रखिए magnet, रख दिया आपने magnet, magnet रखिए, magnet की बाउंड्री खींच लीजिए, खींच लिया, ठीक है। बाउंड्री खींचने के बाद में ये मिडिल पॉइंट से एक लाइन खींच दीजिए डॉटेड, ये हो गई magnetic axis, ठीक है। फिर अपनी लीजिए आप मैग्नेटिक निडल, ठीक है। अब निडल को जब आप रखिए एक्सपेरिमेंट के हिसाब से, यहाँ पर रखोगे कहीं पर तो ऐसे कहीं घूमेगी, ऐसे यहाँ पे रखोगे तो ऐसे कहीं घूमेगी। तो अगर आप ऐसे घुमाओगे पीछे की तरफ जहाँ मिल, जहाँ से निकलती हुई अपीयर हो, तो आप जाएंगे, जान जाएंगे कि यहाँ से नॉर्थ पोल यहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये एक्सपेरिमेंटली किया गया, ऐसा नहीं हवा में बात नहीं की गई। अब magnet के शेप अलग-अलग होते हैं, जिसको पहले हमको बताने चाहिए थे, शेप ऑफ magnet. तो अलग-अलग शेप के हमें magnet मिलते हैं। जैसे आपका एक तो बार magnet होता है, शेप ऑफ magnet अलग-अलग होते हैं, शेप ऑफ magnet. एक तो आपका बार magnet होता है, बार magnet मतलब ये रेक्टेंगल शेप में होता है, जो जनरली आपके यहाँ अवेलेबल होता है जो, ठीक है। तो आपने देखा होगा वो क्यूबाइडल शेप में एक magnet आपको ऐसे मिलता है, ऐसे ना, ऐसे कुछ होता है, वो, वो बार magnet होता है। इसका एक पोल नॉर्थ होता है, एक पोल साउथ होता है। जनरली वो magnet जो लैब में होते हैं उसमें इंडिकेट रहता है नॉर्थ साउथ, लेकिन अगर आपको नहीं इंडिकेट है तो निडल से आप मालूम कर सकते हैं कि कौन सा नॉर्थ होगा, कि कौन सा साउथ होगा। एक आपका हॉर्स शू magnet होता है, हॉर्स शू magnet. ये हॉर्स शू मतलब हॉर्स शू से ही बना है, उस शेप में होगा। आप देखोगे घोड़े के पैर में नाल लगाई जाती है, क्यों लगाई जाती है नाल? हैं, पैर, पैर घिसे ना, एक्चुअली वो टक पक करता नाल लगा दी जाती है, ठीक है। पहले नाल नहीं लगाते थे क्योंकि पहले पैर उसकी ज़मीन उस पर वही वो चलता था खेतों में सब में। अब चूंकि आपने सड़क पक्की बना दी, ठीक है, तो नाल इस प्रकार से बनाई जाती है ना, ऐसे कुछ ऐसे शेप ऐसे बनाई जाती है, ऐसे ऐसे शेप होती है थोड़ा सा, है ना, तो ऐसे हार्ट शू magnet बनता है, ठीक है। वो काले घोड़े की नाल का छल्ला पहनने से भाग्य जाकर ना, ऐसा मतलब हम भी पहने हैं, वो magnet नहीं ना, ये उस शेप का है इसलिए हॉर्सशू magnet है, लेकिन उसका जो वो पहनता है वो वो मैग्नेटाइज हो जाता है, वो चूँकि चलते चलते वो इतना इलेक्ट्रीफाइड हो जाता है वो, ठीक है।
सर इस शेप का magnet बनाने के लिए
पता नहीं बना दी, घोड़े लगाना होगा। इसके बाद जब एक आपने magnet देखा होगा जो आपके गोल magnet होता है, जैसे स्पीकर में लगा होता है, तो स्पीकर में क्या होता है कि ऊपर ऊपर जो magnet, अब उसको बनाना तो ऐसे बना सकते हो, ये बाहरी शेप बना सकते हो और ये अंदर का शेप बना सकते हो, ऐसे कर सकते हो, ठीक है, ऐसे, हाँ ऐसे। तो ऊपर का नॉर्थ होता है तो अंदर अंदर उसके साउथ होता है, तो ये बनाया जाता है, जितने भी आपको उसमें दिखाई पड़ते होंगे, ठीक है। तो ये आपके, तो ये magnet से संबंधित कुछ डेफिनेशंस है, पूरा इंट्रोडक्शन एक तरीके से हमने बताया, ठीक है। कुछ बातें और हम बता दें, magnet किताब में लिखा नहीं, गोल magnet.
सर क्यों बनाया गया?
अब जरा कुछ बातें समझ लीजिएगा। हमारे जो भाई magnet की खोज कब हुई, आज के चार हज़ार पाँच हज़ार साल, मतलब ये आपके जो साहब थे छः सौ बीसी, मतलब सिक्स सेंचुरी की बात कर रहे हैं, और बीच में लोगों को बड़ा उसमें लोगों का ज्ञान बहुत रहा होगा, ठीक है। बाद में ज्ञान धीरे धीरे कम हुआ, बढ़ा नहीं, कम हो गया, जीरो हो गया, फिर हम रिसर्च कर रहे हैं, फिर हम वो ज्ञानी होते जा रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। आपने देखा होगा जब गांव वगैरह जाइए तो उसमें डायरेक्शन होती है, इस नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में आपको नहीं लेटना चाहिए, साउथ डायरेक्शन में आप अपना सर करके मत लेटिए। उसके दो कारण हैं। पहला ये कारण है कि जो मैग्नेटिक लाइंस हैं अर्थ magnet की, अर्थ magnet की जो देखिए ये जरा समझिएगा, अर्थ magnet होता है, इसके बारे में जानकारी तो बाद में हमारे जो सनातन धर्म में लोग पहले से बताते थे, इस डायरेक्शन में आप सर करके मत लेटिए, यानी कि हमको ज्ञान उसका था। हम अगर मैग्नेटिक फील्ड बताते लोगों को तो लोग बताते हैं दिखाओ अच्छा कहाँ magnet है, चूतिया बना रहे हो। तो हमने धर्म से जोड़ दिया कि उधर दादा होते हैं, उधर हमारे पितृ होते हैं, वो ठीक है। क्योंकि जो आपका अर्थ magnet जो है उसकी जो मैग्नेटिक लाइंस हैं वो आपके सर से एंट्री करेंगे, ठीक है, और उसमें चूंकि लगातार फ्लक्चुएशन होता रहता है तो मैग्नेटिक फील्ड के फ्लक्चुएशन की वजह से आपके मतलब ब्रेन डिस्टर्ब हो सकता है, एक वो कारण है। लेकिन मॉडर्न साइंस इसको दूसरे एंगल से कहती है, वो कहती है ज़रा समझिएगा, हमारे जो ब्रेन है ना उसमें जो ब्लड जाता है बहुत छोटी छोटी पतली पतली नलियों से जाता है, बहत्तर हजार नलियां हैं पूरी बॉडी में, भगवान भी बनाने वाला भी वाह हे प्रभु, बहत्तर हजार नाड़ियाँ। और हम इतने हाईली डेवलप्ड अब हो गए हैं कि हम छोटा सा रोबोट आपकी बॉडी में इंजेक्ट कर देंगे और पूरी बॉडी में मूव करके आएगा, यहाँ भी आएगा, नाक से जाके, ए, गंदा नाक है ऐसे, मतलब <laughs> भाई अच्छा पूरी बॉडी घूमे, यहाँ भी घूमेगा, पूरी बॉडी में घूमेगा, जहाँ तो दिक्कत होगी वो बता देगा। इसके बावजूद जब ऊपर वाले का रोबोट चलता है तो यहाँ के रोबोट सब फेल हो जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो ब्रेन पे जो ब्लड जाता है बहुत पतली पतली नलियों से होकर जाता है। अब अगर आप साउथ डायरेक्शन में अपना सर करके लेटेंगे, ठीक है, तो वो जो मैग्नेटिक फील्ड होगा ना, वो मैग्नेटिक फील्ड क्या है, चूंकि आपके ब्लड में आयरन है <coughs> तो मैग्नेटिक फील्ड आपके ब्लड को अपनी ओर खींचेगा, तो ज़्यादा मात्रा में ब्लड आपके ब्रेन में पहुंचेगा, जगह है नहीं उतनी, ठीक है, और सब हमहू चाचा जेबे हमहू चाचा जेबे, तो वो क्लॉटिंग कर सकता है, ऐसा मतलब मॉडर्न साइंस कहती है, ठीक है। कुल मिलाकर के इसीलिए हमारे पुराने लोगों को मालूम था कि इस डायरेक्शन में सर रख के नहीं लेटना चाहिए, क्योंकि उनको मैग्नेटिक फील्ड का भले वो नाम ना लिया हो उन्होंने, लेकिन वो जानते थे इसके बारे में, ठीक है। तो ये पूरी कहानियाँ हैं कुछ मैग्नेट के बारे में। ये कहानियाँ ऐसी जो सुनने वाली हैं, जैसे फेरी टेल जैसे होते हैं, एक राजा था, एक रानी थी, सात रानियाँ थीं। <laughs> जनरली कहानियाँ होती है, एक राजा सात रानियाँ, कभी देखा एक रानी सात राजा? नहीं, एक राजा सात रानियाँ। तो ऐसी कहानियाँ हैं, नहीं पढ़ डालिएगा, नेक्स्ट क्लास में देखा जाएगा, ठीक।